Hello everybody, welcome to Shreshth classes. ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको लिए जनरल <clears throat> कितना दिन किस टॉपिक को देना चाहिए और आने वाले 40-45 दिन में इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली आप अपने एग्जाम की तैयारी कैसे कर सकते हैं वो डिस्कस करने वाला हूं। बाय द वे मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस तरह की जनरली मैं वीडियोस बनाता नहीं, बट बच्चों की कुछ डिमांड आई थी कि सर टाइम वाइज अगर बता दो कि कितने दिन में कौन सा टॉपिक हो जाए तो हमारी मदद हो सकती है कि हमको ये समझ आ जाएगा कि इसमें कितना टाइम देना चाहिए अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट। तो मैं इस वीडियो में ना टॉपिक वाइज आपको बता दूंगा कि कितना टाइम किसको देना चाहिए। बाय द वे मैं पहले तो बता दूं कि अगर आप Civil Engineering के स्टूडेंट है ना तो आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, क्योंकि टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को डेली वर्कशीट्स देता हूँ, टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को वन लाइनर फैक्ट देता रहता हूँ, टेलीग्राम पे मटेरियल प्रोवाइड कर रखा है मैंने आपका सीबीटी 1 के लिए। लास्ट में इसकी इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको दे दूंगा कि कौन सा मटेरियल मैंने फ्री में दे रखा है आपको वहां पर पढ़ने के लिए। और टेलीग्राम पे मैं क्विज भी लेता हूँ डेली, तो टेलीग्राम के थ्रू आप काफी ज्यादा अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से ज्वाइन कर लेना। उसके बाद उसके बाद हमने ना इंडिया के अंदर पहली बार ऐसी वर्कशीट बनाई है जिसमें Civil Engineering के हर टॉपिक के 10,000 से ज्यादा सेलेक्टेड क्वेश्चंस सॉल्यूशन के साथ प्रोवाइड किए गए हैं, वो भी टॉपिक वाइज फॉर्मेट में। तो आपको ए टू जेड हर तरह के क्वेश्चन हमारी वर्कशीट में मिलने वाले हैं। तो सबसे बड़ी बात है ये वर्कशीट की जो कॉस्ट है वो अफोर्डेबल है, आप सोच भी नहीं सकते इतने कम पैसों में आप लोगों को वर्कशीट मिल रही है। तो ऐसी वर्कशीट ना तो इंडिया में पहले बनी है और अगर बनेगी तो उसमें टाइम बहुत लगेगा। हमारी गारंटी है कि RRB JE हो या राजस्थान जेई हो या UP triple S C JE हो या एसएससी जेई 2025 हो, किसी भी एग्जाम में इन वर्कशीट से बाहर क्वेश्चन नहीं जा सकता, क्योंकि इन वर्कशीट्स में इतने तरीके से क्वेश्चन को सेलेक्ट किया गया है कि हर तरह का कंसेप्ट आपको क्लियर होने वाला है, वो भी डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ। आप इन वर्कशीट्स को अवेल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, आप जाइए वहां से देखिए। गारंटी है मेरी, आज से पहले ऐसी वर्कशीट बनी नहीं है क्योंकि इसमें बनाने में बहुत मेहनत लगी है। बाय द वे वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कि सीबीटी 1 का जो अपना पैटर्न रहता है, मैथमेटिक्स 30 नंबर की, जनरल साइंस 30 नंबर की, रीजनिंग 25 नंबर की और जनरल अवेयरनेस 15 नंबर की आती है, जिसमें से करंट अफेयर्स 5 नंबर के गिने जाते हैं। तो सबकी बात करने वाला हूं आज मैं आपसे। तो सबसे पहले बात करते हैं मैथमेटिक्स की। देखो यार, मैथमेटिक्स की अगर बात करूं तो ओवरऑल 17-18 टॉपिक है आपके। तो 17 और 18 टॉपिक को मैंने कुछ डे वाइज तरीके से प्लान किया है कि कौन से टॉपिक को कितना टाइम आपको देना चाहिए ताकि अकॉर्डिंग टू द RRB उनकी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो सके, उनके क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व कर सकोगे और चैप्टर की लेंथ को ध्यान में रखते हुए मैंने इतना टाइम एलोकेट इन पे किया है। बात करूं नंबर सिस्टम की, द मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहां से बनते हैं। नंबर सिस्टम को 3 से 4 दिन मैंने एलोकेट किए हैं। नंबर सिस्टम में इंक्लूड किया है मैंने एचसीएफ एलसीएम वाले कंसेप्ट को भी, नंबर सिस्टम में इंक्लूड किया है मैंने बॉडमास वाले कंसेप्ट को भी। तो फ्रैक्शंस एचसीएफ, एलसीएम, बॉडमास और बेसिक जो पावर सिस्टम होता है, सर्ट्स एंड इंडिसेस, वो नंबर सिस्टम में आ जाती है आपकी। तो नंबर सिस्टम को तीन से चार दिन का टाइम देकर चलो ताकि आपकी नंबर सिस्टम की अच्छे से तैयारी हो सके। फिर इंपॉर्टेंट चैप्टर की बात करता हूँ, ratio, proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, इनको तीन तीन दिन तो देकर चलो। मान लो आप यहाँ पर पाँच टॉपिक है तो इन पाँच टॉपिक को तीन दिन भी अगर आप दे रहे हो तो पंद्रह दिन हो गए, पंद्रह ना मान के तेरह दिन तो इन टॉपिक को देकर ही चलो। यानी आप लोगों के आने वाले पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपने मैथमेटिक्स के उन छह चैप्टर्स पे कमांड बना ली। छह भी नहीं देखी जाए तो सात आठ हो गए, क्योंकि एलसीएम एचसीएफ भी मैं उसी में इंक्लूड करके चल रहा हूँ। इन पे वो कमांड बना ली जिनमें से मैक्सिमम पेपर आप लोगों का आता है। फिर ट्रिग्नोमेट्री की बात करूँ तो ट्रिग्नोमेट्री अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है आरआरबी को लेकर, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन अच्छे खासे लेवल के पूछे जाते हैं। इसको कम से कम चार दिन देना, क्योंकि नंबर सिस्टम फिर भी वो है जो आप बहुत कॉमन तरीके से पढ़ के आते हो, बट ट्रिग्नोमेट्री बहुत पुरानी होती है, वो फॉर्मूले सारे आप लोगों को ध्यान रखने होते हैं, उन फॉर्मूलों का एप्लीकेशन लगाना होता है। तो इसको टाइम अच्छा खासा देना, चार से पांच दिन आपको ट्रिग्नोमेट्री को देना चाहिए। यानी बीस दिन में आपने नौ दस टॉपिक कवर अप कर लिए हैं। और जब भी मैं टॉपिक कवर की बात कर रहा हूं तो ध्यान रखना, अगर मैथमेटिक्स की बात करूं या रीजनिंग की बात करूं तो टॉपिक कवर अप करने का मतलब होता है आपने प्रैक्टिस करी है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपने सिर्फ थ्योरी पढ़ ली या नोट्स पढ़ लिए, उसको पढ़ना नहीं कहते, वो आपने नहीं किया अभी। अगर आप पढ़ाई से मतलब कर रहे हैं तो ये ध्यान रखना, रीजनिंग और मैथमेटिक्स की पढ़ाई जब ही होगी जब आपने प्रैक्टिस करी होगी। तो focus on practice only because it is must for everyone, और प्रैक्टिस से ही आपके मैथमेटिक्स और रीजनिंग क्लियर होने वाली है। थ्योरी नोट्स तो आधे घंटे में भी कवर अप हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब आती है छोटे-छोटे टॉपिक्स की बात, जैसे स्टेटिस्टिक्स हो गया, एज, कैलेंडर और क्लॉक्स वाला पैटर्न। वैसे रीजनिंग में बट अपन मैथमेटिक्स में इसको गिन रहे हैं, पाइप्स एंड सिस्टम। तो इनको ना दो-दो दिन मुश्किल से देकर चलना, मतलब ये पांच छह टॉपिक जो हैं ये हार्डली हार्डली मान के चलो कि आप इनको दस दिन में कवर अप करने वाले हो। तो इस तरीके से आपने अपनी मैथमेटिक्स को डिवाइड किया, मुश्किल टॉपिक, मीडियम टॉपिक, आसान टॉपिक। मुश्किल टॉपिक को आपने तीन से चार दिन पर टॉपिक पे दे दिया, आसान टॉपिक को हार्डली दो दिन दिया, लेकिन एक दिन में भी आपके ये टॉपिक कवर अप आराम से होने वाले हैं। तो ओवरऑल इन सत्रह टॉपिक को मैं आने वाले एक महीने में बहुत आसानी से, अगर मैंने कुछ भी नहीं कर रखा ना तो भी मैं एक महीने में आसानी से तैयार कर सकता हूं, रेगुलरिटी के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ। रीजनिंग की बात करते हैं। रीजनिंग में आप लोगों का पंद्रह टॉपिक है ओवरऑल, एनालिटिकल लॉजिकल रीजनिंग को मिलाकर। इन पंद्रह टॉपिक को डिवाइड कर लो। जब मैं रीजनिंग की बात करता हूं तो मैं ये बात नहीं कह सकता कि कोई भी टॉपिक ऐसा है जो आपको बहुत मुश्किल से समझ आने वाला है। मैथमेटिक्स में तो मुश्किल आसान होता है, लेकिन रीजनिंग में ऐसा कुछ नहीं है। क्लॉक एंड कैलेंडर रीजनिंग में बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन उसको मैंने मैथमेटिक्स वाले पोर्शन में गिन लिया। तो आप रीजनिंग के दो दिन भी मान के चलो तो एक महीने में तैयारी कर लोगे।
बड़ी बात नहीं है। बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो दो दिन नहीं, एक दिन भी नहीं, आधे दिन में कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप रीजनिंग को अपनी तरफ से डिवाइड करो कि हाँ कैसे आप लोगों को सॉल्व करना है। बाय द वे मैं आपको बताना चाहता हूँ, मटेरियल के बारे में बच्चे पूछते हैं कि कौन सा मटेरियल अपने को फॉलो करना चाहिए। तो किसी भी कोर्स में जाने के लिए मैं हमेशा मना करता हूँ, क्योंकि कोई भी फैकल्टी आपको एक महीने में सीबीटी वन की तैयारी नहीं करा सकता, नहीं करा सकता, पॉसिबल ही नहीं है। सीबीटी वन की तैयारी करने का बेस्ट तरीका है आपके पास होना चाहिए मटेरियल, और मटेरियल से खुद पढ़ाई करो। वैसे मटेरियल से मैं आपको बता दूं, टेलीग्राम पे ना मैंने सीबीटी वन का प्योरली फ्री मटेरियल अपलोड कर रखा है। आप टेलीग्राम ज्वाइन करो, टेलीग्राम ज्वाइन करने के बाद ऊपर पिंड मैसेजेस में देखना पूरा ए टू जेड मैंने आर एस अग्रवाल, राकेश यादव सर की बुक, पिनेकल वालों की रीजनिंग की बुक, जनरल साइंस की किताब, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, नोट्स, सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड कर रखी हैं। बेस्ट क्वालिटी नोट्स हैं वो, तो आप उनसे पढ़ाई करो, that will be much beneficial for you. तो टेलीग्राम ज्वाइन करके ना सीबीटी वन की पढ़ाई वहां से कर लेना, क्लियर है। अब आ जाओ जनरल साइंस की बात, नो डाउट तीस नंबर की है, और सबसे खुशी की बात यह है कि तीस नंबर की वीडियो में, मतलब तीस नंबर के पेपर में फिजिक्स सबसे ज्यादा आती है, जो इंजीनियर्स का फेवरेट सब्जेक्ट होता है। केमिस्ट्री दूसरे नंबर पे और बायोलॉजी तीसरे नंबर पे आती है सबसे कम। लेकिन यहाँ मेरी स्ट्रेटजी को अगर आप फॉलो करते हो तो मैं ये कहूंगा सबसे ज्यादा टाइम देना बायोलॉजी को। क्यों? अरे आपको पता है आपका RRB सीबीटी वन का स्कोर 80 प्लस आप मान के चल रहे हो, है ना, तो आपके पास कोई चांस नहीं है कि किसी क्वेश्चन को आप अपनी तरफ से गलत कर सको, नहीं। तो आप बायोलॉजी के बेशक चार पांच छह सात क्वेश्चन पूछे गए, सबसे कम पूछे गए, लेकिन अगर बायोलॉजी में कमांड कम रह गई तो वही बायोलॉजी आपके सीबीटी वन को ले डूबेगी। इसीलिए जिन सब्जेक्ट में कमांड कम होती है उन सब्जेक्ट को अभी हमें टाइम ज्यादा देना चाहिए। तो अगर मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की बात करूं तो एवरेज एवरेज मान के चल सकता हूं कि हर तीनों सब्जेक्ट के मिला के थर्टी टू थर्टी फाइव टॉपिक हैं हमारे पास, और हमारे पास टाइम भी अभी फोर्टी डेज का है। तो मैं सबसे पहली बात तो मुझे पढ़ना कहाँ से है, मैंने पहले भी आपको बोला लेक्चर्स के चक्कर में मत पढ़ना, लेक्चर्स देखोगे तो टाइम वेस्ट हो जाएगा बहुत ज्यादा। सीबीटी वन के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ नोट्स से पढ़ाई करनी है। फिजिक्स और केमिस्ट्री तो प्योरली नोट्स से आप आराम से पढ़ सकते हो, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। बायोलॉजी के लिए तुम लेक्चर्स देख सकते हो, यूट्यूब पे दुनिया भर के लेक्चर अवेलेबल है, तो क्योंकि उसके कंसेप्ट हमें कम क्लियर होते हैं, we belong to the engineering family, तो बायोलॉजी के लेक्चर देख सकते हो, don't worry. But physics chemistry के लेक्चर देखना नीरी टाइम वेस्ट करने वाली बात हो जाएगी। नोट्स में सब कुछ है, सारी चीजें आप नोट्स से पढ़ सकते हो, मैंने नोट्स ऑलरेडी दे रखे हैं टेलीग्राम पे, ठीक है। तो एक टॉपिक या दो टॉपिक रोज के लेकर चलो। तो अगर आप मैथमेटिक्स को डेली का टाइम दे रहे हो दो घंटे का, रीजनिंग को टाइम दे रहे हो डेढ़ घंटे का, उसके बाद जनरल साइंस को टाइम दे रहे हो एक घंटे का, एक से डेढ़ घंटा बहुत है।
फिर आती है जनरल अवेयरनेस की बात। तो जनरल अवेयरनेस में आपको पता है भाई पांच नंबर के तो करंट अफेयर्स हैं। करंट अफेयर्स के लिए आप फॉलो कर सकते हो न्यूज़पेपर को या प्रतियोगिता दर्पण, बहुत सारा कंटेंट उसमें से आपका कवर अप हो जाएगा। बाकी के जो दस नंबर की आपकी पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स ये सब बचा है, ये इन पे ज्यादा फोकस करो ही ना तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि यार दस नंबर के लिए बहुत सारा पढ़ना पड़ेगा। मेरी बात पे ध्यान देना, मैं ये नहीं कह रहा छोड़ दो। ज्योग्राफी अच्छे से कर लेना, पॉलिटी अच्छे से कर लेना, वहां से क्वेश्चन ज्यादा आ जाते हैं। ज्योग्राफी में भी इंडियन ज्योग्राफी से क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, तो आप उन पे थोड़ा सा फोकस ज्यादा रख लेना, ठीक है। मेरी बात समझ आ रही है? ठीक है, तो आप अकॉर्डिंगली फॉलो करते हुए चलोगे और ये थोड़ा सा टाइम अपने आप भी मैनेज कर लेना। मैंने जस्ट एक आपको हिंट दिया है कि आप किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। बाकी सबकी अपनी कंफर्टेबिलिटी होती है, सबकी अपनी कैपेसिटी होती है, तो अपनी कंफर्टेबिलिटी और अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग ही चलना आपको ऑप्टिमम रिजल्ट देगा। अदरवाइज तो किसी के कहने से चलोगे कहीं नहीं पहुंचोगे, बीच में ही रह जाओगे, ये सच्चाई है। अपने हिसाब से चलना, बस एक मैंने हिंट आपको दे दिया। अब बच्चों का क्वेश्चन आता है यहाँ पर, क्या Civil Engineering की तैयारी बाद में करें? ये गलती मत कर देना भूल के भी। आपको Civil Engineering की तैयारी के लिए बाद में टाइम नहीं मिलने वाला। ये सबको पता है कि मार्च और अप्रैल स्टार्टिंग में आपका एग्जाम हो जाएगा, तो भाई आपके दिसंबर से लेकर और मार्च के बीच में तीन महीने का टाइम है। तीन महीने में Civil Engineering प्रिपेयर नहीं हो सकती। आपको अभी से साथ लेकर चलना पड़ेगा। Civil Engineering के कंटेंट को साथ ही साथ लेकर चलो, अदरवाइज बाद में टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि Civil Engineering बहुत वास्ट सब्जेक्ट है। तो डेफिनेटली आपको मैं ये कहना चाहूंगा, एक तो वन लाइनर बुक के बारे में मैं बता दूं, ऑलरेडी मैंने वीडियोस भी बना रखी हैं चैनल पे, मैं आई बटन में भी उनका लिंक दे दूंगा। वन लाइनर बुक से आपका rrb का सेवेंटी परसेंट पेपर आया हुआ है, UP triple S C JE seventy five percent आया, एसएससी जेई twenty twenty four sixty percent paper उस बुक से आया है। तो आप उस बुक को अवेल कर सकते हो, काफी बेनिफिशियल रहेगी आपके लिए, क्योंकि उस बुक के अंदर Civil Engineering के नोट्स हैं, कंसोलिडेट करके इंपॉर्टेंट नोट्स डाले गए हैं। तो वो बुक आपको सॉफ्ट कॉपी में भी अवेलेबल हो सकती है, shreshth class ऐप में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फिफ्टी फाइव रुपीज में वो बुक आप ले सकते हो। या उस बुक की हार्ड कॉपी चाहिए तो भी ऐप में स्टोर सेक्शन में आपको उसकी हार्ड कॉपी मिल जाएगी, ठीक है। एक तो ये बुक आप पढ़ो, दूसरा Civil Engineering का कोर्स अगर आपको ज्वाइन करना है तो हमारा कोर्स चलता है shreshth class ऐप में, हमारा संपूर्ण बैच चलता है, जिसमें से हमारी गारंटी रहती है कि नाइंटी नाइन परसेंट आपके एग्जाम में हमारे ही कोर्स में से आएगा, एक क्वेश्चन भी बाहर से नहीं आएगा। आप उस कोर्स की इंक्वायरी कर सकते हो, हेल्पलाइन नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बस मुझे ये कहना है, अगर आपके पास नोट्स है Civil Engineering के तो अपने नोट्स से पढ़ाई करते हुए अभी से करके चलो, कम से कम दो से ढाई घंटे आपको देने चाहिए Civil Engineering को डेली।
इस इतना नहीं दोगे तो आगे प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आपके पास मान के चलो अभी पांच से छह महीने का टाइम है सीबीटी टू के लिए, तो सफिशिएंट टाइम है, तो आप अकॉर्डिंगली चल के चलो। जो वेटेड सब्जेक्ट है उन पे फोकस ज्यादा रखना पहले, बाकी सब्जेक्ट पे साथ के साथ चलते हुए चलना। और हाँ, इंजीनियरिंग ड्राइंग के नोट्स चाहिए ना अगर तुमको, तो आप जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है तुमको, वो हेल्पलाइन नंबर पे व्हाट्सएप करो। इंजीनियरिंग ड्राइंग के नोट्स बहुत जरूरी है rrb के लिए, क्योंकि छह से सात नंबर का आता है और हमने इंडिया के अंदर बेस्ट क्वालिटी नोट्स प्रिपेयर करे हैं फर्स्ट टाइम, गारंटी है हमारी, आपने ऐसे नोट्स कभी नहीं देखे होंगे। तो आप दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर लो इंजीनियरिंग ड्राइंग के नोट्स के लिए। Sir, thank you for being with me in this session. Please, uh, like this video and share it to the maximum students as well. Jai Hind, bye.